हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? I hope you all are fine. आज मैं आपको हिंदी की एक नई कहानी सुनाऊँगी, दो बकरियों की कहानी। तो आइए शुरू करते हैं। एक बार की बात है, एक बकरी जंगल में घास खा रही थी। तभी अचानक उसकी नजर नदी के उस पार हरी हरी घास पर पड़ी, तो उसने नदी के उस पार जाने की सोची। उसे नदी पार करने के लिए लकड़ी का एक लट्ठा दिखाई दिया। जैसे ही उसने उस लट्ठे पर पैर रखा, उसकी नजर नदी के उस पार एक दूसरी बकरी पर पड़ी, जो कि उस लट्ठे पर पहले से ही चढ़ी हुई थी। वे दोनों लट्ठे पर नदी पार करने के लिए एक दूसरी तरफ जाने के लिए खड़ी थी। तभी अचानक उसे उसके दादाजी की सुनाई हुई एक कहानी याद आ गई, जिसमें दो बकरियाँ नदी पार करते समय लड़ाई करते हुए गिरकर पानी में मर गई थी। उसने सोचा, ये समय लड़ाई करने का नहीं, आपस में समझदारी से काम लेने का है। उसने दूसरी बकरी से कहा कि मैं लकड़ी के लट्ठे पर नीचे बैठ जाती हूँ और तुम मेरे ऊपर से छलांग लगाकर नदी पार कर लेना। और उन्होंने वैसा ही किया और दोनों बकरियों ने आराम से नदी पार कर कर अपने अपने रास्ते पर चली गईं। तो बच्चों, इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है, मुसीबत के समय हमें समझदारी से काम लेना चाहिए। Thank you, धन्यवाद।